तो हेलो दोस्तों, फाइनली एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है जो कि जॉब से रिलेटेड है। Jammu and Kashmir police recruitment 2022 almost 10,275 total posts advertise होने वाले हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है, एज कितनी रहने वाली है, सब कुछ हम इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Let's start our video. दोस्तों, आप सबको मालूम होगा हाल में ही निर्मला सीतारामन ने जे एंड के का बजट डिस्कस किया, उसमें उन्होंने ऑलमोस्ट 20,323 पोस्ट्स रेफर किए हैं Jkssb को। और इसी के साथ साथ लोकसभा में डॉक्टर परविंदर ने एक सवाल किया जिसमें उन्होंने कहा कि फुल इंडिया में स्टेट वाइज कितने अभी भी वेकेंट पोस्ट्स हैं Police डिपार्टमेंट में। तो नतीजा ये आया कि Jammu and Kashmir police department में 10,275 टोटल पोस्ट्स अभी भी वेकेंट है। यहाँ पर आप ये वीडियो देख सकते हो जिसमें स्ट्रेट लाइन यूट्यूब चैनल का एडिटर बात कर रहा है कि टोटल कितने पोस्ट्स हैं Jammu and Kashmir police department में।
जम्मू कश्मीर में पोस्टें जो विड्रॉ हुई थी उनको लेकर जम्मू कश्मीर की सरकार ने, स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल ने एक फैसला लिया है। उस फैसले के को लेकर कोई सरकारी ऑर्डर, कोई सरकारी सर्कुलर अभी तक नहीं आया है। जो मेरी जानकारी है, मेरी इतला है, उसके मुताबिक वो सर्कुलर किसी भी वक्त आ सकता है। क्लैरिटी के साथ ये पता चलेगा कि कौन सी पोस्टें विड्रॉ हुई हैं और कौन सी पोस्टों पर जो सिलेक्शन हुई है उसको अपहेल्ड किया गया है, किन पोस्टों की सिलेक्शन जो है वो मुकम्मल वो मुकम्मल मानी गई है। वो तफसील जो है जब आएगी तब आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। लेकिन फिलहाल ये कि रिक्रूटमेंट को लेकर जम्मू कश्मीर में जो तमाशा हो रहा है, उस रिक्रूटमेंट के तमाशे को लेकर स्ट्रेट लाइन बार बार आप तक खबर ज़रूर पहुंचाता है। आज लोकसभा में एक सवाल के जवाब में डॉक्टर टी आर पारिवेंधर ने एक सवाल पूछा। उन्होंने कहा मुझे बताइए कितनी पोस्टें पूरे देश भर में जम्मू पूरे देश भर में Police में वैकेंट है, स्टेट वाइज डिटेल मुझे दीजिए। जब स्टेट वाइज डिटेल दी गई तो स्टेट वाइज डिटेल में तफसीलात जब निकल कर आई तो पता चला पांच लाख इकतीस हजार सात सौ सैंतीस के करीब करीब वैकेंसीज जम्मू कश्मीर Police में हैं और इसमें जम्मू कश्मीर में इक्यानवे हजार दो सौ तेरह सैंक्शन स्ट्रेंथ है जम्मू कश्मीर Police की और इस इक्यानवे हजार में से अस्सी हजार नौ सौ अड़तीस के करीब करीब पोस्टें जो है वो फिल्ड अप हैं, उनको भर लिया गया है और लगभग दस हजार दो सौ पचहत्तर पोस्ट हैं जो आज भी वैकेंट है। यानी लगभग दस हजार दो सौ पचहत्तर पोजीशंस जम्मू कश्मीर Police में वैकेंट हैं। ये दस हजार दो सौ पचहत्तर वैकेंसीज आज की नहीं होंगी। Over a period of time लोग जम्मू कश्मीर Police से रिटायर होते रहे होंगे, उनकी रिटायरमेंट हो जैसे जैसे होती गई वैसे वैसे ये वैकेंसीज बढ़ती गई और नतीजा ये निकला अब लगभग दस हजार दो सौ पचहत्तर के करीब करीब वैकेंसीज जम्मू कश्मीर Police में है।
दोस्तों, आपने ये वॉइस क्लिप सुनी, आप सब लोग जानते होंगे इसको। ये द स्ट्रेट लाइन का एडिटर है जो इस वीडियो में बात कर रहा था। Total posts 10,275 Jammu and Kashmir police department को रेफर किए गए हैं, वो जल्दी एडवर्टाइज होने वाले हैं कुछ ही दिनों के बाद। अगर हम बात करेंगे उनके लिए क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, एज लिमिट क्या रहने वाली है, आप सब लोग जानते होंगे बहुत सारे डिपार्टमेंट्स में बहुत सारे पोस्ट्स आते हैं। हर किसी डिपार्टमेंट में हर किसी पोस्ट के लिए अलग अलग एलिजिबिलिटी होती है। अगर आप मानो कि एसपीओ पोस्ट्स हैं उनके लिए टेंथ पास ही एलिजिबिलिटी होती है, लेकिन अगर कांस्टेबल होते हैं तो उनके लिए टेन प्लस टू। इसी तरह अगर सब इंस्पेक्टर पोस्ट्स होते हैं तो उनके लिए ग्रेजुएशन आपकी क्वालिफिकेशन होती है। और हर किसी पोस्ट के लिए अलग अलग एज लिमिट रखी जाती है, जैसे कि आप सबको मालूम होगा मिनिमम 18 इयर्स होती है और मैक्सिमम किसी पोस्ट के लिए या तो 28 होती है या तो 30 होती है। ये थी एक बहुत ही बड़ी अपडेट जो कि जॉब से रिलेटेड है। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो के रिलेटेड कोई भी डाउट रहता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। ऐसे लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड लक।